हेलो बच्चों, DIGITAL PUBLIC SCHOOL में आपका स्वागत है। बच्चों, हम फिर हाजिर हैं हम नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक हिंदी व्याकरण में रस है। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी या हाई स्कूल हायर सेकेंडरी के विद्यार्थी हैं तो दोनों ही जगह पर अति महत्वपूर्ण रस है। तो आइए सीखने और समझने का प्रयास करते हैं। रस, रस शब्द आनंद का पर्याय है। रसवादी आचार्यों ने काव्य में रस को ही मुख्य माना है। उन्होंने रस को काव्य की आत्मा कहा है। जैसे आत्मा के बिना शरीर का कोई मूल्य नहीं है, उसी प्रकार रस के बिना काव्य भी निर्जीव माना जाता है। रसात्मकम वाक्यम काव्यम, अर्थात रसयुक्त वाक्य ही काव्य है। साहित्य शास्त्र में रस का अर्थ अलौकिक या लोकोत्तर आनंद होता है। आइए अब देखते हैं रस की परिभाषा। किसी काव्य या साहित्य को पढ़ने, सुनने या देखने से पाठक, श्रोता या दर्शक को जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। भरत मुनि के अनुसार जब स्थायी भाव का संयोग विभाव, अनुभाव तथा व्यभिचारी भावों से होता है तब रस की निष्पत्ति होती है। तो रस उसको बोला जाएगा जिसको पढ़ने और सुनने से आनंद की अनुभूति होती है, उसको रस बोला जाएगा। तो रस के अंग, रस के चार अंग होते हैं। कौन कौन से? तो पहला है स्थायी भाव, दूसरा है विभाव, तीसरा है अनुभाव और चौथा है संचारी भाव। तो इस प्रकार से रस हो गया। अब स्थायी भाव किसे कहेंगे? ठीक है, स्थायी भाव सहृदय के हृदय में जो भाव स्थायी रूप से विद्यमान रहते हैं उन्हें स्थायी भाव कहते हैं। प्रत्येक रस का एक स्थायी भाव होता है। वर्तमान में रसों की संख्या दस है। रस एवं उनके स्थायी भाव: श्रृंगार रस, रति, प्रेम। दूसरा है शांत रस, निर्वेद। तीसरा है करुण रस, शोक। चौथा है हास्य रस, हास। पांचवा है वीर रस, उत्साह। अरे छठवां है रौद्र रस, क्रोध। सातवां है भयानक रस, भय। आठवां है विभत्स रस, जुगुप्सा या घृणा। नौवां है अद्भुत रस, विस्मय। दसवां है वात्सल्य रस, वात्सल। तो आइए हम पढ़ते हैं रस के परिभाषा एवं रस के उदाहरण को। तो हमारा पहला रस है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस जहाँ पर नायक, नायिका तथा प्रेम संबंधी परिपक्व अवस्था को श्रृंगार रस कहते हैं। श्रृंगार रस के दो प्रकार होते हैं, दो भेद होते हैं, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। तो श्रृंगार रस में हम संयोग श्रृंगार रस को पढ़ रहे हैं, तो इसका एग्जाम्पल होगा, राम को रूप निहारति जानकी, कंगन के नंग की परछाही, या तै सबै सुधि भूल गई, कर टेक रही पल टारत नहीं। यहाँ पर माता सीता जो है भगवान श्री राम के चेहरे को अपने कंगन में उसकी परछाई को एक टक निहारती है। तो यहाँ पर नायक और नायिका के मिलन का वर्णन हो रहा है, इसलिए यहाँ पर श्रृंगार रस होगा। आइए देखते हैं दूसरा है हास्य रस, जहाँ किसी व्यक्ति के विकृति, अटपटी वाणी, वेशभूषा, चेष्टा आदि का वर्णन हो, जिसे सुनकर या देखकर हंसी उत्पन्न होती है, वहाँ हास्य रस होता है। डंडा ऊंचा रहे हमारा, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, इस प्रकार से इसका उदाहरण है। और आपके बीच दूसरा उदाहरण ये होगा, जब धूमधाम से जाती है बारात किसी की सज धज कर, मन करता धक्का दे दूल्हे को जा बैठूं घोड़े पर, सपने में ही मुझको अपनी शादी होती दिखाती है, बरमाला ले दुल्हन बढ़ती, बस नींद तभी खुल जाती है। तो समझ में आया होगा हास्य रस। अब आते हैं करुण रस। करुण रस का स्थायी भाव है शोक, जहाँ पर प्रिय वस्तु के नाश और अनिष्ट की प्राप्ति में चित्त में जो विकलता आती है वहाँ करुण रस होता है। तो यहाँ पर उदाहरण होगा, अभी तो मुकुट बंधा था मात, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी न थे लाज के बोल, खिले भी न चुंबन शून्य कपोल, हाय रुक गया यही संसार, बना सिंदूर अंगार। करुण रस मतलब शोक, यहाँ पर शोक की है एग्जाम्पल में। तो इस प्रकार से आइए हम देखते हैं हमारा चौथा रस रौद्र रस। चौथा रस होगा रौद्र रस, जहाँ क्रोध नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव से पुष्ट होता हुआ रस दशा को प्राप्त होता है, वही रौद्र रस कहा जाता है। उदाहरण होगा हमारा, श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन क्रोध से जलने लगे, सब शोक अपना भूलकर करतल युगल मनने लगे, संसार देखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े, करते हुए यह घोषणा वे हो गए उठकर खड़े। अब आते हैं हम पांचवा रस, वीर रस। वीर रस में उत्साह स्थायी भाव होता है। युद्ध में विपक्षी को देखकर, ओजस्वी वीर गीतों को सुनकर, वीर गीतों को सुनकर तथा उत्साहवर्धक क्रियाकलापों को देखने से यह रस जागृत होता है, इसे बोलते हैं वीर रस। बुंदेले हर बोलो के मुंह से हमने सुनी कहानी है, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी है। तो इस प्रकार से वीर रस होता है। अब आते हैं भयानक रस। भयानक रस का स्थायी भाव होता है भय। भयंकर प्रकृति दृश्य को देखकर अथवा प्राणों के विनाशक शत्रु को देखकर भय उत्पन्न हो जाता है, उसको भयानक रस कहते हैं। एक ओर अजगर ही लखी, एक ओर मृगराज, विकल बटोही बीच में परियो मूर्छा खाए। ये हुआ भयानक रस। अब आते हैं हमारा सातवां रस है विभत्स रस। विभत्स रस का मतलब होता है घृणा, जुगुप्सा। तो विभत्स रस का स्थायी भाव जुगुप्सा होता है, जहाँ दुर्गंध युक्त वस्तुओं, चर्बी, रुधिर आदि का ऐसा वर्णन होता है जिससे मन में घृणा उत्पन्न होने लगती है, वहाँ विभत्स रस होता है। जे नर माछी खात है मुड़ी पूछ समेत, जे नर सरगय जात है नाती पूत समेत। ये हुआ हमारा विभत्स रस। विभत्स रस को थोड़ा से एक बार फिर से देखते हैं। तो विभत्स रस जहाँ पर घृणा हो, यदि हम रास्ते में जा रहे हैं और या कुछ अनर्गल वस्तु देखें जिसको देख के हमको घृणा आए, तो हमारे मन में अचानक नाक को हम बंद कर लेते हैं, मुंह को बंद कर लेते हैं, तो इस प्रकार से इसको विभत्स रस बोलेंगे। अब आठवां रस हमारा होता है अद्भुत रस, जहाँ अलौकिक एवं आश्चर्यजनक वस्तु या घटनाओं को देखकर जो विस्मय का भाव हृदय में उत्पन्न होता है, वहाँ अद्भुत रस पाया जाता है। बिनु पद चलय सुनय बिनु काना, कर बिनु कर्म करय विधु नाना, आनंद रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी बक्ता बड़ जोगी। ये है हमारा अद्भुत रस। अब आते हैं शांत रस।
शांत रस हमारा नौवां रस है। शांत रस का विषय वैराग्य एवं स्थायी भाव निर्वेद है। संसार की अनिश्चितता एवं दुख की अधिकता को देखकर हृदय में विरक्ति उत्पन्न होती है, तब वहां पर शांत रस होता है। उदाहरण है, चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोय, दुई पाटन के बीच में साबुत बचा ना कोई। शांत रस। अगला रस हमारा होता है दसवां, और ये है वात्सल्य रस। नौ रसों के अलावा भी दसवें रस वात्सल्य रस की कल्पना की गई है, जहां शिशु के प्रति प्रेम, स्नेह, दुलार आदि का प्रमुखता से वर्णन किया गया है, वहीं वात्सल्य रस होता है। जैसे कि मैं बताऊं, वात्सल्य रस में जैसे माँ पिताजी काम करने गए रहते हैं और दिन भर बच्चे खेलते रहते हैं, खेलते रहते हैं, लेकिन मम्मी को देखते हैं बच्चे तो दौड़ पड़ते हैं, लेकिन वात्सल्य रस के चलते मम्मी ये नहीं देखता कि बच्चे धूल से लथपथ है या कीचड़ से लथपथ है, सीधा गले लगा लेती है और फिर उसको दूध पिलाती है। तो ये हुआ वात्सल्य रस। वात्सल्य रस का उदाहरण हम देखते हैं, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, ख्याल परे सब सखा मिले, मेरे मुख लपटायो, री मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। दोस्तों, आप लोगों को हमारे ये वीडियो समझ में आया होगा और किसी प्रकार।